पनीर से बने बहुत ही कम शक्कर वाले और बहुत ही स्वादिष्ट लड्डू, पनीर के लड्डू। इसे kacha golla भी कहा जाता है और बंगाल में इसे pranhara भी कहा जाता है। कुछ लोगों को जिन्हें मिठाई बनाना बहुत कठिन काम लगता है, उन्हें भी ये मिठाई बनानी बहुत आसान लगेगी, क्योंकि ये मिठाई बनाना ही बहुत आसान है। तो चलिए झटपट देख लेते हैं आज की रेसिपी। मैं nutan dutt, welcome back to my channel delicious Khana Jhatpat Banana। तो इस मिठाई को बनाने के लिए हमें सबसे पहले छेना बनाना है। तो इसके लिए मैंने एक लीटर दूध लिया है। इस मिठाई को बनाने के लिए आप कोई भी दूध यूज़ कर सकते हैं। आपको कोई गाय का दूध नहीं लेना है, फुल फैट क्रीम मिल्क नहीं लेना है। जो भी दूध आपके पास अवेलेबल हो आप उससे छेना बनाकर ये मिठाई बना सकते हैं। और आज इस रेसिपी में मैं साथ ही एक और चीज़ शेयर करने वाली हूँ। मैं आज छेना दही से बनाऊँगी। वैसे आप चाहें तो छेना नींबू से या विनेगर से भी बना सकते हैं, और वो रेसिपी मैं पहले कई बार शेयर कर चुकी हूँ, लेकिन आज मैं यहाँ छेना दही से बनाऊँगी। तो पहले दूध में हम उबाल आने देते हैं। तो दूध में जब उबाल आ जाए उसके बाद हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और दूध को थोड़ा ठंडा होने देंगे, ज़्यादा नहीं। जितना दूध अभी गर्म है उसका करीब 80% तक गर्म रहेगा। और इधर मीनवाइल हम दही को फेंट देते हैं। जो दही हमारे घर में रहती है वही दही हमें लेना है। हमें कोई दही से पानी नहीं निकालना है, उसको हंग कर नहीं बनाना है। बस दही आपका फ्रिज का नहीं होना चाहिए, नॉर्मल रूम टेम्परेचर वाला होना चाहिए। और अगर आपने फ्रिज में रखा हो तो उसे थोड़ी देर पहले निकाल के रख दीजिए ताकि वो नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे आ जाए। दही को अच्छे से फेंट लेना है, काफ़ी अच्छे से फेंट लेना है। और उसके बाद हम इस दूध में थोड़ा-थोड़ा करके दही मिलाते जाएंगे और इसे चलाते जाएंगे। करीब-करीब मैंने एक कप दही लिया है। आपको दही थोड़ा ज़्यादा या थोड़ा कम लग सकता है। दही को मिलाते जाएंगे और हम दूध को चलाते जाएंगे ताकि दूध फटने के बाद हम दही की ओवर मिक्सिंग ना करें। हाँ, यहाँ एक चीज़ आपको मैं और बताना चाहूँगी कि जब हम विनेगर या नींबू के रस से छेना बनाते हैं तब हम उसे थोड़ा पानी डालकर डाइल्यूट करते हैं, लेकिन दही के केस में हमें डाइल्यूट नहीं करना है, जैसा दही है वैसा ही हमें यूज़ करना है। तो दूध हमारा फट चुका है। अब एक छन्नी के ऊपर कपड़ा रखकर हम इसे छान लेंगे। दही से जब हम छेना बनाते हैं तो हमें छेने की क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा मिलती है, लेकिन दही की मात्रा भी हमें काफ़ी लगती है।
और जब पूरा छेना छन जाए तब हम थोड़ा पानी भी इसके ऊपर डाल देंगे ताकि वो प्रोसेस वहीं पे स्टॉप हो जाए। और इसके बाद छेने को हम इस कपड़े में इस छन्नी के ऊपर थोड़ी देर रहने देंगे। करीब करीब 20 मिनट हम इसे रहने देंगे और थोड़ा हम हल्के हाथों से दबाकर इसका पानी भी निकाल देंगे। या तो आप चाहें तो इसे डेढ़ घंटे तक आप टांग कर भी रख सकते हैं तो भी इसका काफ़ी पानी निकल जाएगा। छेने को हमें बिल्कुल ड्राई नहीं करना है, लेकिन थोड़ा पानी हमें इसका निकाल देना है। तो 20 मिनट बाद छेने को हम थाली में निकाल लेते हैं। अब हम इस छेने को हाथ से थोड़ा मसल लेंगे। बहुत ज़्यादा हमें मसलने की कोई ज़रूरत नहीं, सिर्फ इसकी गुठलियाँ सारी निकल जाए और ये थोड़ा-थोड़ा टुकड़े-टुकड़े हो जाए, बस हमें इतना ही मसलना है। और इसके बाद इसे हम दो भागों में डिवाइड कर लेंगे। दो भागों में डिवाइड करके ही हम इसका प्रोसेसिंग करेंगे तो ये बहुत अच्छी बनती है। मैं आगे आपको बताऊंगी कि दो भागों में करके हमें इसे किस तरीके से ट्रीट करना है। तो इसमें से आधा छेना, मतलब एक भाग का छेना हम उठा के एक कटोरी में रख देंगे, उसे हम बाद में यूज़ करेंगे। और जो दूसरा वाला भाग है इसमें हम वन थर्ड कप शुगर डालेंगे और उसके बाद इसे हम थोड़ा अच्छे से मिक्स करेंगे, थोड़ा मसल भी लेंगे। वन थर्ड कप से आप थोड़ा ज़्यादा भी शक्कर डाल सकते हैं या थोड़ा कम भी, लेकिन वन थर्ड कप डालने से बहुत परफेक्ट मिठास आती है, क्योंकि हम इसमें थोड़ी सी कंडेंस्ड मिल्क भी मिलाएंगे। कंडेंस्ड मिल्क काफ़ी मीठा होता है, इसलिए हम शुगर की क्वांटिटी काफ़ी कम रख रहे हैं। अगर आप कंडेंस्ड मिल्क ना यूज़ कर रहे हो तो उस केस में आप थ्री फोर्थ कप यानी तीन चौथाई कप शुगर डालिए। तो छेना और शक्कर दोनों को मिलाते हुए हमने इसे बहुत अच्छे से मसल लिया है। अब हम इसमें वन फोर्थ टीस्पून इलायची का पाउडर डालेंगे। आप चाहे तो इलायची कूट कर भी डाल सकते हैं। मेरा ये Instagram अकाउंट का आईडी है। मैं यहाँ भी बहुत अच्छी अच्छी फ़ोटोज़ और वीडियोज़ पोस्ट करती रहती हूँ और मैं इन प्रोसेस डेवलपमेंट भी यहाँ पोस्ट करती रहती हूँ। आप भी कभी ज़रूर मेरा प्रोफाइल विज़िट कीजिएगा। तो शक्कर डालने के बाद इसे करीब मैंने सात से आठ मिनट तक मसला है और अब मैं इलायची का पाउडर डाल के भी इसे थोड़ा अच्छे से मिला लेती हूँ। तो ये छेना अब हमारा काफ़ी नरम हो चुका है। अब हम इसे हल्के आंच पे थोड़ा सा कुक करेंगे। फ्लेम एकदम लो रखेंगे, एक नॉनस्टिक पैन उस पर रखेंगे और उसमें हम इस छेने को डाल देते हैं और इसे हमें कॉन्स्टेंटली चलाना है, लेकिन फ्लेम हम बिल्कुल भी नहीं बढ़ाएंगे। एकदम लो फ्लेम पे हमें इसे कुक करना है। गैस का आंच अगर थोड़ा भी ज़्यादा हो गया तो छेना रबर रबर टाइप का हो जाता है।
करीब एक से दो मिनट तक छेने को लो फ्लेम पे कुक करने के बाद अब हम इस पर one fourth cup condensed milk add कर देते हैं। कंडेंस्ड मिल्क ऐड करने से ये मिठाई बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। हालांकि कंडेंस्ड मिल्क ऐड करना ऑप्शनल है और कंडेंस्ड मिल्क अगर आप ना डाल रहे हो तो उस केस में आप शुगर की क्वांटिटी जैसे मैंने पहले बताया था थोड़ी ज़्यादा कर दें। और मेरा Facebook page delicious Khana Jhatpat Banana, यहाँ आपको मेरे कई सारे वीडियोस के लिंक मिल जाएंगे। कंडेंस्ड मिल्क डालने के बाद हम इसे थोड़ी देर और कुक करेंगे और इसे हम कॉन्स्टेंटली चलाते रहेंगे, लेकिन फ्लेम हम एकदम लो रखेंगे, फ्लेम बिल्कुल भी नहीं बढ़ाएंगे और इसे बिल्कुल ड्राई भी नहीं करना है। जैसा गीला कलाकंद होता है ना, उस तरीके का टेक्सचर हमें मिलना चाहिए। और उसके बाद इसे हम फ्लेम बंद करके हम उसी कटोरी में डाल देंगे जिसमें हमने पहले आधा छेने को उठाकर रखा था। इसे हम थोड़ा ठंडा होने देते हैं। ये कंडेंस्ड मिल्क भी मैंने घर में बनाया था और अगर आप होममेड कंडेंस्ड मिल्क की रेसिपी देखना चाहें तो मैं ऊपर लिंक दे दे रही हूँ, आप ज़रूर देख लीजिएगा। ठंडा होने के बाद जब हम इस पर थोड़ा अपना हाथ डाल सके तब हम छेने के दूसरे पार्ट को भी इसके साथ मिला लेंगे और दोनों को ही हम अच्छे से मिला लेंगे। इस तरीके से दो पार्ट में बनाने से ये मिठाई बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। और अगर आप पूरे छेने को एक बार में कुक करेंगे तो थोड़ा कभी-कभी रबरी सा हो जाता है, रबर रबर सा लगता है खाने में, वो उसका टेस्ट उतना अच्छा नहीं आता। तो अब ये एक डो सा हो गया है, तो हमारा ये ऑलमोस्ट रेडी हो गया है। अब इससे हम लड्डू बना लेंगे। लड्डू बनाने के लिए हम पहले छोटे-छोटे पोर्शंस काट लेते हैं लोई के जैसे, क्योंकि बाद में ये थोड़ा कड़ा हो जाएगा तो हमको बनाने में दिक्कत होगी। तो हम एक नाप के बड़े या छोटे जैसा आपको पसंद हो वैसी लोइयाँ काट लेंगे और उसके बाद इसे हम थोड़ा सा मिल्क पाउडर में रोल कर लेंगे। वैसे मिल्क पाउडर में रोल करना पूरी तरह से ऑप्शनल है, लेकिन थोड़ा सा मिल्क पाउडर में रोल कर लेने से थोड़ा इसका आउटर सरफेस और बढ़िया हो जाता है। तो देखा ना आपने ये बनाना कितना आसान था। और इसे जब तक आप एक बार खुद ट्राई नहीं करेंगे तब तक आपको लगेगा नहीं कि इसे बनाना वाकई कितना आसान है। बहुत ही झटपट बन जाती है और बहुत ही आसानी से बन जाती है। तो, तो आप भी ज़रूर ट्राई कीजिए paneer ke laddu, जिसे हम kancha golla या pranhara भी कहते हैं। और रेसिपी बहुत आसान है और आपको अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी मत भूलिएगा।